नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Asha Gavade, gynaecologist and IVF consultant, Umang hospital Hadapsar Pune से आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे मैं बहुत स्वागत करती हूँ। हमारा जो pregnancy का वीक बाय वीक सीरीज चल रहा है उसके नेक्स्ट वीक का वीडियो लेके आई हूँ मैं कि आपका नाइन्थ मंथ शुरू हुआ है तो आपका थर्टी फाइव वीक्स कैसे रहेगा। यस फ्रेंड्स, अभी आपके डिलीवरी होने को सिर्फ पाँच हफ्ते बाकी है। आपके मन में बहुत एंग्जाइटी है, अभी नाइन्थ मंथ शुरू हुआ है, घर के लोग कांस्टेंट आपको पूछते रहते कि सब ठीक चल रहा है या नहीं, आपके फ्रेंड्स है या आपके सिस्टर है या जो भी आपके कंसर्न लोग हैं आपके ऊपर ज़्यादा ध्यान रखते हैं कि तेरा सब ठीक चल रहा है या नहीं। तो आज के ये थर्टी फाइव वीक्स में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि आपके शिशु में क्या-क्या नए चेंजेस रहेंगे, आप में क्या-क्या नए चेंजेस रहेंगे और ये हफ्ते में आपको कौन से कौन से नए टिप्स फॉलो करने हैं। तो पहले आते कि आपके बेबी में क्या नए चेंजेस रहेंगे। आपका बेबी अभी पूरा फॉर्म हुआ है, बच्चे का अगर आप वेट पूछेंगे तो ऑन एन एवरेज एक 2.4 टू 2.5 केजी यानी ढाई किलो तक आपका बच्चा रहेगा। बच्चे का हाइट अगर आप पूछेंगे तो एक 45 टू 46 सेंटीमीटर लंबा बच्चा रहेगा, मतलब एक पूरा प्रॉपर, इसके बाद डिलीवरी भी हुआ तो ढाई किलो का बेबी आपको पैदा हो सकता है, तो पूरा फॉर्म बेबी रहेगा। नया चेंज क्या रहेगा कि ये वीक के अराउंड आपको बेबी का मूवमेंट थोड़ा सा कंपैरेटिवली कम समझ में आएगा। क्यों समझ में आएगा? क्योंकि बच्चे का वेट रैपिडली ग्रो हो रहा है, बच्चे के स्किन के ऊपर फैट डिपोजिशन काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, तो बच्चा काफ़ी फास्ट वेट गेन कर रहा है, बच्चा ऐसे चब्बी चब्बी दिखेगा आपको। तो इसकी वजह से अंदर बेबी को जगह नहीं रहती पूरा करवट चेंज करने को या अच्छे से ज़ोर ज़ोर से फाइट करने को यानी किक लगाने को। तो बेबी के जो पहले आपको एकदम अच्छे से स्ट्रॉन्ग मूवमेंट समझ में आते थे, बच्चे का टमी के ऊपर उसका कभी-कभी हाथ या पैर का एलिवेशन आपको दिखता था, जो हम लोगों ने पोकिंग बोलते उसको, जो 34 वीक्स में डिस्कस किया, वो आपको थोड़ा सा अभी कम लगेगा। आपको बेबी मूवमेंट कंपैरेटिवली थोड़े कम लगेंगे। ये जो हाथ को गुदगुदी किए जैसे हल्के मूवमेंट जो रहते उस टाइप में आपको मूवमेंट रहेंगे जो काउंटेबल रहते, जिसमें डरने जैसा नहीं, क्योंकि बेबी को अंदर मूव करने के लिए जगह ही थोड़ी कम रहती है। कंपेरेटिवली पानी भी थोड़ा कम होने लगता है, बच्चे का साइज़ बढ़ने लगता है, बच्चे के सभी ऑर्गन्स जो है पूरे फॉर्म हैं, तो बच्चे के सभी फंक्शन अभी अच्छे से स्टार्ट रहेंगे। मानो सकिंग करना है, स्वॉलोइंग करना है, स्माइलिंग है या फिर स्लीपिंग है, यूरिन पास करना है, मूवमेंट करना है, सब जो एडल्ट ह्यूमन बीइंग के जैसे सभी मूवमेंट्स बच्चे के अंदर कंटिन्यू रहेंगे। तो आइए मम्मीज देखते हैं कि आप में क्या नए चेंजेस रहेंगे। आप में एक इंपॉर्टेंट चेंज रहेगा कि आपका टमी काफ़ी रैपिडली ग्रो होता है ये टाइम पे, आपको काफ़ी डिस्कम्फर्ट रहता है क्योंकि आपके बच्चे का वेट बढ़ रहा है। तो इसकी वजह से जो सेकेंडरी सिम्टम्स है, मानो आपको बैक पेन होना, पैरों पे स्वेलिंग आना, सोल में पेन होना या फिर प्यूबिक पेन होना, ये सभी सिम्टम्स आपके काफ़ी बढ़ जाएंगे थर्टी फाइव वीक्स में। मानो पहले जो थर्टी फोर वीक्स में सिम्टम चल रहे थे कि ब्रैक्सटन हिक्स कॉन्ट्रैक्शन बोलते हैं हम लोग, फॉल्स लेबर पेन, वो थोड़ी अभी आपके बढ़ जाएंगे।
आपका हेडेक बढ़ेगा, आपको रात को नींद नहीं आएगी, आप अनकंफर्टेबल रहेंगे, आपका प्यूबिक पेन बढ़ेगा, आपके पैरों पे जो ब्लू वेंस बोल रहे हैं बोलते हैं हम लोग, वो वेरिकोज वेंस वो बढ़ेंगे, आपके पैरों का स्वेलिंग बढ़ेगा, आपको एसिडिटी, फिर सांस लेने में तकलीफ होना, बर्प आना, चेस्ट में बर्निंग होना, ये सभी सिम्टम्स काफ़ी बढ़ जाएंगे क्योंकि आपके टमी का साइज़ बढ़ रहा है। साथ में जो छोटे छोटे सिम्टम्स हैं, मानो टमी पे स्ट्रेच मार्क बढ़ेंगे, कभी कभी आपके टीथ में से ब्लड आता है, गम्स में से, जिसको ब्लीडिंग गम्स बोलते हैं हम लोग, ये भी सभी प्रॉब्लम आपके थर्टी फाइव वीक्स में काफ़ी बढ़ जाएंगे। तो फ्रेंड्स आते हैं कि ये थर्टी फाइव वीक में आपको कौन से नए टिप्स फॉलो करने हैं। बेसिकली आपको जो भी सिम्टम्स नए समझ में आ रहे हैं उसको ही आपको रेक्टिफाई करना है। मानो बेबी मूवमेंट, बेबी मूवमेंट अभी कम होना नॉर्मल है, लेकिन दूसरा एक कारण रहता है कि ये टर्म बेबी रहता है, ये दो दो घंटे में यूरिन पास करता है और यूरिन पास किया कि उसको भूख लगती है। तो आपको डाइट चार्ट स्ट्रिक्टली फॉलो करना है, दो दो घंटे में थोड़ा थोड़ा खाते रहना है। आपको पानी काफ़ी लेना है, तीन से चार लीटर टोटल आपका लिक्विड इंटेक होना है, बारह से पंद्रह ग्लासेस पानी आपको रोज़ पीना है, आपको कोकोनट वाटर रोज़ लेना है, आपको वॉक डेली करना है, आपको ब्रीदिंग एक्सरसाइज करने हैं, आपको स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज करने हैं, उसकी वजह से आपके पैरों पे स्वेलिंग नहीं आएगा, नहीं होंगे आपके पैरों में क्रैम्प्स। आपको बैक पेन के एक्सरसाइज करने हैं, सबसे इम्पॉर्टेंट आपको नॉर्मल डिलीवरी के पेल्विक एक्सरसाइज करने हैं, आपके बेबी मूवमेंट पे ध्यान रखना है, आपके विजिट आपको टाइम पे करने हैं, मेडिसिन्स आपको टाइम पे लेने हैं। ब्रैक्सटन हिक्स कॉन्ट्रैक्शन के लिए अलग से कुछ करना नहीं है, सिर्फ उसको मॉनिटर करना है। अगर आपको कंटिन्यूस उसके साथ में पेन हो रहा है तो जाके आपको आपके डॉक्टर को दिखाना है। स्ट्रेच मार्क के लिए जो आपके डॉक्टर ने क्रीम दिए हैं वो स्ट्रेच मार्क के लिए क्रीम भी आपको लगानी है। और मेन इंपॉर्टेंट एसिडिटी के लिए आपको दो तीन इंपॉर्टेंट टिप्स फॉलो करने हैं। आपको रात को खाना और सोना, उसमें तीन घंटे का गैप लेना है। आप खाना खाए और तुरंत अगर लेट गए तो आपका खाना पूरा ऊपर आएगा और आपको कांस्टेंट उसके बर्प आते रहेंगे, डकार आएंगे, चेस्ट में बर्निंग होगा। तो आपको रात का डिनर एक सात आठ बजे तक फिनिश करना है। अगर आप ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे सोते हैं, आपके डॉक्टर को पूछ के आपको एसिडिटी की दवाई स्टार्ट करनी है और ब्रीदिंग एक्सरसाइज रेगुलर करनी है। चेकलिस्ट अपनी थर्टी फोर वीक्स के जैसी रहेगी कि हॉस्पिटल बैग रेडी करना है, डॉक्टर कंफर्म करके लेना है, हॉस्पिटल कंफर्म करके रखना है, इंश्योरेंस का तैयारी करके रखना है, रूम बुकिंग करके रखना है, कुछ सोनोग्राफी अगर आपके मिस हुए हैं तो वो सोनोग्राफी आपको करके लेना है, आपके डॉक्टर का या असिस्टेंट डॉक्टर का नंबर आपको लेके रखना है। कुछ भी इमरजेंसी आई तो आप उनके साथ फ़ोन पे या व्हाट्सएप पे बात करके रखेंगे। और सबसे इम्पॉर्टेंट आपके हस्बैंड को फाइनेंशियली तैयारी करके रखना है, क्योंकि ये नाइन्थ मंथ शुरू हुआ है, आपको कभी भी इमरजेंसी लग सकती है, आपको कभी भी डिलीवरी के लिए हॉस्पिटल एडमिट होना पड़ सकता है।
तो फ्रेंड्स, अपना जो आज का वीडियो है कि ये 35 वीक्स में आप में क्या नए चेंजेस रहेंगे, आपके बेबी में क्या क्या नए चेंजेस रहेंगे और आपको कौन से नए टिप्स फॉलो करने हैं, वो अगर आपको पसंद आया होगा, आपको यूज़फुल लगा होगा, तो आपके जो भी रनिंग प्रेग्नेंट फ्रेंड्स है जो डिलीवरी के लिए ड्यू है, जिनका नाइन्थ मंथ चल रहा है, उनके साथ ये वीडियो शेयर करो, उनको भी देखने को बोलो और हम लोगों को ऐसे ही फॉलो करते रहो। Thank you.